किया किया है इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी लखनव से आपको बता रहा है जापर शराब दुकानों में अनिमित्ता का मामले के चलते नियमों को दरकिनार कर गई चोहदी परवर्तन अनिमित्ताय देखी गई और इन अनिमित्ताओं के चलते जिलाबकारी अधकारी कि सामने आया है नियमों को दरकिनार कर गई चोहदी परवर्तन में अनिमित्ताय सामने आई जिलाबकारी अधकारी सबित दो अभकारी दिरिक्षकों को कर की गई यह कारवाई सस्पेंड किये गए है जिलाबकारी निरिक्षक सबित ढोलोग जिलाबकारी अधकारी लखनव और दो आपकारी निरिक्षप पर गिरी है कार्ड सेस्पेंट ये गए है अनिमित्ताओं के चलतेज वक्त की पड़ी खबर राजधानी सूबे की राजधानी लखनव से आपको बता रहे है जहापर शराब की दुकानों बे अनिमित्ताय का मामला सामने आया है ज़्यादा जानकारी के साथ हमारे सुभाता था कौशलेंद उपर था है हमारे साथ जुड़ चुके हैं कौशलेंद क्या और ज़्यादा जानकारी मिल पारी इस खबर की लिहास से देखिए आपको बताएं कि जब सराब की दुकाने इलाटि जाके इसमें चौहदी पर वर्सन की मामला आता है कि उसमें जैसे होता है क्योंसी दुकान की चौहदी पर है कहां पर है उसमें कई अनिम्ता जैसे कई दुकाने जो है अगर जो गलियों में थी तो उसको जो है चौहदी दिखा कि इन्होंने उसके जो है इलाक्मेंट कर दिया उसके बाद जब इसकी जास होईती हैं कि देखिये जो सराब का ठेका लेगा वो कमस्तम अपने जो रेट होगा उसी इसाब सो दुकान अपना टैकरता है कि हमारी अगर चौहदी दुकान रहती तो उससे दिक्तरी जादा होती है तो उसी हिसाब से लोग दुकान लेते हैं लेकिन अगर चौहदी पे दुकान नहीं है तो बिक्री कम होगी इसके लिए इसकी सिकाइट कही साराप के जो कारोबारी हैं उन्हों ने किया इसकी की है और चौहदी दिखा कर हमको दुकान देगे लेकिन चौहदी तो दुकान नह गया और आजिन को सस्पेल कर दिया बहुत कोполож szukriya कौशंट लेन तबाप जानकारियों को बताने के लिए लखनो से इस Andrea कर दोपर लिया गया सने डोरों-घतीरों को किया गया है इस सस्पेल्ग है और लखनो से इस वक्त कैसा